हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel Johar jharkhand study में। फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को रामनवमी की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, हम लोग लगातार बात कर रहे हैं झारखंड सहायक आचार्य भर्ती के बारे में। सुप्रीम कोर्ट पे इस पे केस चल रहा है दोस्तों, आप लोग सभी को पता है। इस पे सुनवाई जुलाई के पहले वीक में होगी, आप सभी को पता है, और नहीं पता है तो मैं बता रहा हूँ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि झारखंड में जो शिक्षक बहाली आई है, इसमें कक्षा वन टू फाइव में ज़्यादा कंपटीशन है या सिक्स टू एट में। मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। उससे पहले यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ वीडियो को लास्ट तक देखें तभी कमेंट करें। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने ऑलरेडी आप सभी को पिछली वीडियो में बताया था कि दो हज़ार तेरह में कितने पास हैं, दो हज़ार सोलह में कितने जेटेट पास हैं और कितने लोगों की नियुक्ति भी हो गई है, सारा कुछ बताया है और कुल मिलाकर कितने बचे हैं। यहाँ पर एक लाख तीन हज़ार दो सौ बारह छात्र आपको दिख रहे होंगे। काट कूट के दोस्तों ये इसमें माइनस प्लस करके मैंने बिरासी हज़ार के आसपास आपको बताया था। और अगर यहाँ से भी और प्लस माइनस करें तो और भी कम होगा, जो कि जेन्युइन है दोस्तों, जो मैं आपको आगे की वीडियो में बताऊंगा। आज की इस वीडियो में मैं सिंपली आपको बताने वाला हूं कि कक्षा वन टू फाइव में ज़्यादा कंपटीशन है या सिक्स टू एट में है, और सिक्स टू एट में जो तीनों संकाय हैं तो किस में सबसे ज़्यादा कंपटीशन है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले एक चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ, कक्षा वन टू फाइव में देखिए नॉन पारा के लिए जो सीटें हैं पाँच हज़ार पाँच सौ इकतीस सीटें हैं। ठीक है, आप लोग जाके कैलकुलेशन कर लेना अगर विश्वास नहीं है तो, लेकिन पाँच हज़ार पाँच सौ इकतीस सीटें ही हैं और इसी पे आपको फाइट करना है। पारा में तो सिर्फ पारा लोग ही जा सकते हैं, हम लोग नहीं जा सकते हैं। ठीक है, तो बात यह है दोस्तों कि कक्षा एक से पाँच में पाँच हज़ार पाँच सौ इकतीस सीट है और यहाँ का सिलेबस दोस्तों, ठीक है, यहाँ का सिलेबस, यहाँ का सिलेबस इजी है, इजी है compare to six to eight. Six to eight से अगर आप कंपेयर करते हो तो सिलेबस इजी है। अब यहाँ पर बहुत सारे छात्र कमेंट करते हैं कि नहीं नहीं वन टू फाइव में इजी है, कंपटीशन टफ नहीं है, इसमें इजी है। तो मैं आपको बता दे रहा हूँ सबसे ज़्यादा कंपटीशन वन टू फाइव में है दोस्तों। आप लोगों को विश्वास लगे या नहीं लगे, मैं बता रहा हूँ वन टू फाइव में सबसे ज़्यादा कंपटीशन है। उसका एक ही कारण है कि यहाँ का सिलेबस सिक्स टू एट के सिलेबस के कंपेयर में इजी है। तो सिलेबस इजी रहेगा तो कंपटीशन भी इजी रहेगा मेरे दोस्तों। खुद से सोच के देखो, आप वन टू फाइव का सिलेबस जाके देखो, फिर एक बार सिक्स टू एट का देखो, तो आपको पता चल जाएगा। ठीक है, आप बोलोगे कैंडिडेट्स कम हैं तो ज़्यादा हैं, ये ऐसे कम, ऐसा बोलोगे कि कम वहाँ पर कैंडिडेट्स की संख्या कम है। यहाँ पर आप देखो बाबू, आपका पाँच हज़ार पाँच सौ इकतीस सीट ही हैं। ठीक है, और कितने लोग फॉर्म भरेंगे आप खुद से सोच के देख लो। पाँच हज़ार पाँच सौ इकतीस सीट है, इसमें भी एस टी, एस सी और ओ बी सी और जनरल कैटेगरी में बांटा गया है। तो आप खुद से सोच के देखो कंपटीशन कहाँ है। तो आप जान लो कि वन टू फाइव में सबसे ज़्यादा कंपटीशन है। मैं जब भी ऐसी वीडियो बनाता हूँ तो काफ़ी लोग उंगली तो कर देते हैं, लेकिन बाद में पता चलता है कि मैं ही सही हूँ। पीजीटी एग्ज़ाम में भी आप लोगों को पता होगा, मैंने बताया था कटअप, उसमें भी काफ़ी लोग उंगली कर रहे थे, लेकिन बाद में उन लोगों को पता चला कि कितना कटअप गया। तो आप जाके प्रीवियस वीडियो देख लीजिएगा। JPSC का कटअप मैंने पिछले साल डाला था, उसमें भी जाके देखिएगा काफ़ी लोगों ने उंगली किया था, जबकि वही सही हुआ। तो इसका मतलब मैं हमेशा सही नहीं रहता हूँ, लेकिन जो जेन्युइन बातें हैं वो मैं बता रहा हूँ दोस्तों। सिलेबस इजी होने के कारण यहाँ कंपटीशन ज़्यादा रहने वाला है फ्रेंड्स, आप लोग विश्वास करो या ना करो। अब चलिए, कंपटीशन यहाँ वन टू फाइव में सबसे ज़्यादा रहने वाला है, ठीक है, आप इस बात को मानो। और ऊपर से नॉर्मलाइजिंग भी होगा, ठीक है। तो आगे देखो दोस्तों, अब यहाँ पर बात करते हैं सिक्स टू एट में कंपटीशन किस सब्जेक्ट में ज़्यादा रहने वाला है। तो देखो दोस्तों, सिक्स टू एट में भाषा शिक्षक, ठीक है, उसके बाद सामाजिक विज्ञान शिक्षक, इसमें देखिए विज्ञान या मैथ के शिक्षक, मैथ एवं विज्ञान वाले शिक्षक, तो किसमें कंपटीशन ज़्यादा रहेगा। तो बता दूं दोस्तों, सबसे ज़्यादा कंपटीशन यहाँ रहेगा सामाजिक विज्ञान शिक्षक में। इसका रीज़न ये है दोस्तों कि जितने भी कैंडिडेट्स हैं दोस्तों, जिन्होंने भी बीएड किया है, ठीक है, जिन्होंने भी बीएड किया है, और अधिकतर जितने भी कैंडिडेट्स हैं उनका जो ऑनर्स है वो सामाजिक विज्ञान शिक्षक के लिए ही है, ठीक है। उन्होंने क्या किया है कि सामाजिक विज्ञान शिक्षक से उन्होंने ऑनर्स किया है और इसी में सबसे ज़्यादा लोगों ने अप्लाई किया है।
दोस्तों इसमें यानी सामाजिक विज्ञान शिक्षक में कटअप तो ऑलरेडी हाई जाता ही है, पहले भी जाता ही था, अब और ज़्यादा जाने का कारण ये है दोस्तों, आप लोग देख सकते हो सीट कितने हैं 2535, फिर भी कटअप ज़्यादा जाने का और भी ज़्यादा जाने का कारण ये है, कटअप या कंपटीशन हाई होने का कारण ये है दोस्तों, क्योंकि भारत सरकार ने क्या किया कि अब इसमें कॉमर्स वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। कॉमर्स वाले जो स्टूडेंट हैं वो सामाजिक विज्ञान शिक्षक में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसलिए भी कटअप ज़्यादा होने वाला है। इसमें कॉमर्स वाले भी भरेंगे, फिर इकोनॉमिक्स वाले भी भरेंगे, सोशल साइंस वाले भी भरेंगे, और भी बहुत सारे लोग इसमें फॉर्म फिलअप करेंगे। इसलिए यहाँ कंपटीशन ज़्यादा होने वाला है। पहले तो सिर्फ था कि सामाजिक विज्ञान शिक्षक जो समाज से किए हैं, ऑनर्स किए हैं, सिर्फ यही भर सकते थे, ठीक है, लेकिन अब कोई भी भर सकता है। ऊपर से यहाँ पर और एक प्रॉब्लम आता है कि यहाँ पर जो छात्र
यहाँ पर मैं आपको बता दूं, सामाजिक विज्ञान शिक्षक के लिए आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स, आर्ट्स लेके जो पढ़े हैं दोस्तों, आर्ट्स लेके पढ़े हैं और जो इंटर किए हैं, इंटर के साथ डीएलएड किए हैं, वो भी सामाजिक विज्ञान शिक्षक से फॉर्म भरेंगे। तो कटअप तो यहाँ हाई जाने ही वाला है। हालांकि डी डीएलएड वाले इसमें भी भरेंगे, इसमें भी भरेंगे, इसमें भी भरेंगे, लेकिन इसमें ज़्यादा लोग भरेंगे दोस्तों सामाजिक विज्ञान शिक्षक में, क्योंकि आप लोग देखते ही होंगे कि सामाजिक विज्ञान शिक्षक और विज्ञान शिक्षक और मैथमेटिक्स टीचर के लिए आ, सबसे ज़्यादा अप्लाई जो होते हैं सामाजिक विज्ञान शिक्षक में ही होते हैं, क्योंकि कैंडिडेट्स सामाजिक विज्ञान शिक्षक से किए हुए या सामाजिक विज्ञान शिक्षक के लिए एलिजिबल कैंडिडेट्स ज़्यादा हैं, इसलिए भी यहाँ पर कटअप ज़्यादा जाने वाला है, कंपटीशन हाई होने वाला है। तो यदि आप लोग सामाजिक विज्ञान के शिक्षक हो, ठीक है, सामाजिक विज्ञान के शिक्षक के लिए अप्लाई किए हो, तो मेरी बातों को ध्यान रखना और अच्छा से पढ़ाई करना, ठीक है। बाकी बात भाषा शिक्षक का तो मैंने बता ही दिया, फिर विज्ञान शिक्षक का भी मैंने बता ही दिया, ठीक है। विज्ञान शिक्षक में सबसे कम कंपटीशन जाएगा, ठीक है, सबसे ज़्यादा इसमें जाएगा सामाजिक विज्ञान शिक्षक में कंपटीशन सबसे ज़्यादा रहेगा और भाषा शिक्षक में उसके बाद रहेगा।
आप सिलेबस को भी देख सकते हो दोस्तों, आप सिलेबस भी आप जाके देख लो, सिलेबस से आपको पता चल जाएगा कि विज्ञान शिक्षक का सिलेबस क्या है और सामाजिक विज्ञान शिक्षक का क्या सिलेबस है। विज्ञान शिक्षक को दोस्तों मैथ भी पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, विज्ञान भी पढ़ना पड़ेगा। तो मैथ और विज्ञान आप लोग क्या है एक बार जाके पढ़ लीजिएगा, ग्रेजुएशन का मैथ, ग्रेजुएशन का विज्ञान पढ़ लीजिएगा, तो आपको पता चलेगा कि आखिर कितना कट ऑफ जाएगा, कितना कंपटीशन यहाँ रहने वाला है, यहाँ रहने वाला है। तो सबसे कम कंपटीशन इसमें रहेगा। तो विज्ञान शिक्षक वाले आप लोग अच्छा से पढ़ाई कीजिए। कम कंपटीशन रहेगा इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोग पढ़ाई नहीं करो, पढ़ाई करो, तो पढ़ाई तो करना ही पड़ेगा क्योंकि हर जगह इंटेलिजेंट स्टूडेंट रहते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा कंपटीशन इसमें रहेगा, वो मैं कह रहा हूँ, सामाजिक विज्ञान शिक्षक में सबसे ज़्यादा कंपटीशन रहने वाला है। इस बात को आप लोग अपना माथा में डाल लो। पिछले बार भी एग्ज़ाम जब हुआ था उसमें सबसे ज़्यादा जो कटअप गया था दोस्तों इसी में गया था। इस बात को आप लोग ध्यान दे के रखिएगा। उसके बाद बच जाता है दोस्तों भाषा शिक्षक। भाषा शिक्षक में भी कम कटअप जाने वाला है इसके तुलना में। अब बोलिएगा क्यों? जैसे भाषा शिक्षक में क्या है कि जो हिंदी रखा है, हिंदी ऑनर्स लेके पढ़ा है, उसको इंग्लिश भी पढ़ना पड़ रहा है दोस्तों, ठीक है। तो जो हिंदी रखा है उसको इंग्लिश पढ़ना पड़ रहा है, यानी वो हिंदी इसलिए रखा है क्योंकि उसको इंग्लिश में उतना वो फ्लुएंटली नहीं है, उसको पता नहीं है, उतना ज्ञान नहीं है, तो इंग्लिश में इन छात्रों को दिक्कत होने वाला है।
गारंटी के साथ दिक्कत होने वाला है। आप खुद से काफ़ी छात्रों को जाके देख सकते हो जो हिंदी तो जानते हैं लेकिन इंग्लिश में वो नील बटा सन्नाटा है, ठीक है। उसी प्रकार यहाँ पर देखिए, मान लीजिए आप क्षेत्रीय भाषा में खोरठा रखते हो, खोरठा रखे हो फिर भी आपको इंग्लिश पढ़ना ही है, उर्दू रखे हैं तो भी आपको इंग्लिश पढ़ना ही है, ये है दोस्तों रूल। तो यहाँ पर आप सभी को मैं डायरेक्टली बता देना चाहता हूँ, ये देखिए इसमें सबसे कम कटअप, याद रखिएगा इसमें सबसे कम कटअप या कंपटीशन, सॉरी कंपटीशन कटअप तो वो एग्ज़ाम डिपेंड करता है एग्ज़ाम पे, फिर नॉर्मलाइजिंग होगा। फिर सामाजिक विज्ञान शिक्षक में सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा हाई रहेगा और उसके बाद ये आता है इसमें, उसके बाद मतलब कि विज्ञान शिक्षक के बाद ये रहेगा, भाषा शिक्षक में कम रहेगा कंपटीशन। तो जितने लोग सामाजिक विज्ञान शिक्षक लेके पढ़ रहे हैं उनको मैं बताना चाहूँगा कि आप लोग ज़्यादा पढ़ें, ध्यान से पढ़ें, क्योंकि आपका कंपटीशन ज़्यादा रहने वाला है, ज़्यादा कैंडिडेट इसमें फॉर्म फिलअप किए हैं।
इससे साफ पता चलता है कि इसमें कंपटीशन ज़्यादा रहने वाला है, हाई रहने वाला है दोस्तों, ठीक है, क्योंकि इसमें सात हज़ार पाँच सौ अंठानवे के आसपास सीटें हैं सिक्स टू एट में, जबकि आपका वन टू फाइव में पाँच हज़ार पाँच सौ इकतीस सीटें ही हैं। इसलिए मैं आप सभी को बता रहा हूँ कि वन टू फाइव में यदि आप तैयारी कर रहे हो, वन टू फाइव का सिर्फ फॉर्म भरे हैं, तो आप लोग ध्यानपूर्वक पढ़ें, ठीक है।
आपका जो एग्ज़ाम है, ठीक है, आपका एग्ज़ाम मई जून में होने का उम्मीद है, ठीक है, मई जून में होने का उम्मीद है और जुलाई के पहले वीक में सुनवाई भी होने वाला है। और एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा, यदि आपको देखिए ये जो हो गया, आप तो ये सब्जेक्ट लेके, ठीक है, ये आपका भाषा और ये अपने सब्जेक्ट को लेकर एग्ज़ाम तो लिखोगे ही, लेकिन आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के लिए आपका पेपर टू पेपर टू आपको एग्ज़ाम क्वालिफाई करवाने के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल निभाएगा, वेरी वेरी इम्पोर्टेंट रोल निभाएगा। इसलिए पेपर टू में आपने जो भी रखा है, हिंदी रखा है, खोरठा रखा है, संस्कृत रखा है, जो भी रखा है आप उसको अच्छा से पढ़ाई करो, है ना। खोरठा के नोट्स तो मैंने ऑलरेडी सबको दे दिए हैं, बहुत ही कम मात्रा में, कम पैसे में आप सभी को दिया हूँ। एक सौ ग्यारह में अभी मैंने ऑफर रख दिया है। खोरठा के नोट्स चाहिए तो हमारे हमसे संपर्क कर सकते हैं, WhatsApp नंबर पे आपको मिल जाएंगे पीडीएफ नोट्स, उससे आप तैयारी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ फाइनली आप सभी को ये सिक्स टू एट की तुलना में यदि आप देखें तो यहाँ कंपटीशन ज़्यादा हाई रहने वाला है अकॉर्डिंग टू सिलेबस, ठीक है, क्योंकि सिलेबस जहाँ इजी रहेगा वहाँ कटअप भी हाई जाएगा, वहाँ कंपटीशन भी हाई रहेगा, क्योंकि सिलेबस ही ईजी है। तो नीचे आप जाके देखो सिलेबस कितना हार्ड है सिक्स टू एट में, सिक्स टू एट में हार्ड सिलेबस है, यानी यहाँ का कंपटीशन कम रहेगा as compare to one to five. बाकी बात आप अपने हिसाब से भी बोल सकते हो कि ऐसे रहेगा वैसे रहेगा, आप अपने हिसाब से दिमाग लगा के बोलोगे ही, और यहाँ काफ़ी कमेंट भी करेंगे कि तुमको पता नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। तो ठीक है भाई, आप अपने हिसाब से जो सोचना है सोचो, लेकिन मैंने जो कहना था कह दिया। धन्यवाद मित्रों, जय हिंद, वंदे मातरम।